चलिए, आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि पहला कंप्यूटर बनाया गया था, पहला कंप्यूटर बनाया गया था तो ये किसने बनाया था? तो ये बनाया था आपके ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर सी, चार्ल्स बेबेज के द्वारा, ठीक है, चार्ल्स बेबेज के द्वारा आपका बनाया गया था, जो कि आपकी अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम चार्ल्स बेबेज ने कंप्यूटर की अवधारणा को मूर्त रूप प्रदान किया था, ठीक है, और इसीलिए इन्हें कंप्यूटर का जनक या पिता कहा जाता है, किसे? चार्ल्स बेबेज को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर देख लीजिए, हमें आपको आंसर भी दे दिया है, आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा देंगे अपने टेलीग्राम पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है, अगला क्वेश्चन आपका है यहाँ पर, कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? देखो अभी हमने बताया कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है भाई? तो ये कहा जाता है आपके चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर अगला कह रहा है, क्वेश्चन आपका जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? तो ये आपका किया है आपकी ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर आपके डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग ने, ठीक है। आपके ये जो आपका हुआ था वो आपकी द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश वैज्ञानिक डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग ने आपके कालोसस नामक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर को डिजाइन किया था। क्या नाम था उसका? नाम था आपका कालोसस, ठीक है, कालोसस नाम था, इसमें से डबल सा हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर को डिजाइन किया गया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है, और देख लीजिए सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। नेक्स्ट कह रहा है आपसे यहाँ पर कि डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया, डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया तो आपके कहाँ पर किया गया था? आपके ऑप्शन रेट आपके बी ब्रिटेन में किया गया था, ठीक है, ब्रिटेन में किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है, क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है भाई कि 2G spectrum में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त हुआ है? अर्थात जो जी शब्द है इसका आपका फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है, इसका प्रयोग क्यों किया गया? देखो 2G एक दूसरी पीढ़ी की बेतार टेलीफोन प्रौद्योगिकी है और जी शब्द का जो प्रयोग हुआ है जनरेशन के लिए हुआ है, अर्थात पीढ़ी के लिए प्रयुक्त हुआ है। यहाँ पर आपको ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, जनरेशन या आपकी पीढ़ी का प्रयोग किया गया, जी का मतलब, समझ गए ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है, देखिए जो सिलेबस में आपके हम उतना ही आपको पढ़ाएंगे, कंप्यूटर में तो बहुत ही आपके चैप्टर हैं, लेकिन जैसे ईमेल से संबंधित आपका चैप्टर दिया है, नेटवर्क संबंधित है, आपके सभी हम कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। कह रहा आपसे एक पेन ड्राइव है, एक पेन ड्राइव है, तो ये पेन ड्राइव होती क्या है?
ये आपकी ऐसी डिवाइस है जो कंप्यूटर से हटाकर, ये जो ऑप्शन आपका सी है, एक हटाई जाने वाली द्वितीय भंडारण आपकी एकक है, ठीक है। पेन ड्राइव अच्छे द्वितीय भंडार एकक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है क्योंकि इसे आसानी से हर जगह ले जा सकते हैं तथा इसकी स्मृति अधिक भी होती है। समझ में आना, ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, माउस है, माउस है तो माउस है क्या? ये माउस आपकी है जो कि वर्तमान में सबसे ज़्यादा ज़्यादा प्रचलित आपकी डिवाइस है और इसका जो काम होता है आपका इनपुट करने के लिए होता है। तो आपकी माउस जो काम है वो आपका क्या है, इनपुट देने के लिए होता है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, इनपुट इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है भाई, कह रहा है आपसे कि निम्न में कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? आउटपुट डिवाइस नहीं है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं वो इनपुट होगी। तो देखो आपका जो मॉनिटर होता है, ठीक है, मॉनिटर, तो यहाँ पर मॉनिटर आपकी हो जाएगी कौन सी डिवाइस, यहाँ पर इसे हम लोग बोलेंगे कि ये आपकी आउटपुट है, ठीक है। प्रिंटर भी आपका आउटपुट देता है, लेकिन माउस है ये आपकी इनपुट डिवाइस है। नाइन का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है जो कि इसी से संबंधित है। कह रहा आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है, कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है। देखो प्रश्न में ऑप्शन अलग-अलग कर दिया है, एक जैसा प्रश्न नहीं है। यहाँ पर आपसे मॉनिटर, दूसरा कह रहा है आपसे टच स्क्रीन। तो याद रखिए जो टच स्क्रीन है ये आपकी आउटपुट डिवाइस नहीं है, ये आपकी इनपुट डिवाइस होती है। याद रखिएगा इनपुट डिवाइस। जैसे आप एटीएम में जाते हैं, ठीक है, तो आप टच करते हैं ना, इनपुट देते हैं ना, वो आपके यहाँ पर टच स्क्रीन जो होती है आपकी इनपुट डिवाइस होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा जा रहा है यहाँ पर, जो कि अभी हमने आपको बताया था कि आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है। तो आजकल हम लोग जो इनपुट डिवाइस का जो सर्वोत्तम प्रयोग करते हैं वो करते हैं आपके ऑप्शन आपका सी, कीबोर्ड का प्रयोग कर लेते हैं, ठीक है। मैक्सिमम किसका कर लेते हैं, कीबोर्ड, कीबोर्ड का कर लेते हैं। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे यहाँ पर अगला पूछा जा रहा है तेरहवां नंबर, कह रहा है आपसे कि कंप्यूटर में प्रयुक्त माउस की बॉडी लगभग 40 वर्ष पूर्व बनाई गई थी। यह उस समय जो बना था वो किसका बना था? कंप्यूटर में जो माउस की है बॉडी है वो 40 वर्ष पूर्व बनी थी। ये जो उस समय बॉडी बनी थी ये किसकी बनी थी? ये आपकी लकड़ी की बॉडी बनी थी, याद रखिएगा। किसकी? आपकी लकड़ी को बना गया था, देखा गया था, ठीक है। ये आपकी कह सकते हैं ये पेश किया गया था आपके अमेरिकी वैज्ञानिक थी आपके डग एंगेलबर्ट, ठीक है, उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया यहाँ पर, क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है कि माउस को दो बार क्लिक करने पर सूचना जाती है। अगर आप माउस को दो बार क्लिक कर देते हैं तो ये सूचना जो जाती है वो किसमें जाती है? तो आपकी ये सूचना जाती है आपकी सीपीयू में। कहाँ पर जाती है? सीपीयू में जाती है आपकी डबल क्लिक करने पर सूचना। नेक्स्ट कह रहा आपसे, अपने कीबोर्ड के केबल को आप कंप्यूटर के किस पोर्ट पर लगाते हैं? तो देखते हैं कि कीबोर्ड के जो केबल होता है उसे कंप्यूटर के किस पोर्ट पर लगाते हैं। आप साइड में जो लगे होते हैं आपके, उनको बोलते हैं हम लोग यूएसबी पोर्ट। ठीक है, कौन से पोर्ट होते हैं? यूएसबी पोर्ट में हम लोग लगा देते हैं केबल। ठीक है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है, जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपके हैं, सोलहवां नंबर। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है। क्वेश्चन आप पूछ रहा है कंप्यूटर, जो कंप्यूटर है ये क्या क्या कर सकता है। पहला नंबर कह रहा है आंकड़ों के भंडार वाली एक सक्षम युक्ति है, बात सही है भाई, ठीक है। बी नंबर आपसे कह रहा है आंकड़ों के विश्लेषण करने के लिए सक्षम है, ये भी सही है। थर्ड कह रहा है आपसे पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने भी सक्षम है, ये भी कहीं ना कहीं आ, देखा जाए ये आपका क्या सही है, तो ये भी सही है। चौथा आपसे कह रहा है कभी कभी वायरस द्वारा आक्रमित हो जाते हैं, ये भी सही है। अर्थात ये चारों ही पॉइंट सही हैं। राइट आंसर आपका जो हो जाएगा आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा। समझ में आ गया ना, ये सभी कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर कह रहा है, जो कि इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। कह रहा है आपसे साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क कहलाता है। नेटवर्कों का नेटवर्क जो कहलाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो नेटवर्कों का नेटवर्क होता है उसे हम लोग इंटरनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? इसे इंटरनेट बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और यह जो आपका है एक पारस्परिक रूप से जुड़े कंप्यूटर नेटवर्कों की एक वैश्विक प्रणाली है और इसमें करोड़ों निजी, सार्वजनिक, शैक्षणिक, व्यावसायिक, सरकारी नेटवर्क एक दूसरे से जुड़े होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम लोग टीसीपी या आईपी के द्वारा एड्रेस के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा जा रहा है यहाँ पर इंटरनेट है क्या? भाई ये भी क्वेश्चन घुमा देता है। इंटरनेट क्या है? इंटरनेट क्या है? तो देखो समुद्र में मछली पकड़ने का जाल, भाई बिल्कुल सबको पता है कि ये नहीं हो सकता है। यहाँ पर बास्केटबॉल से संबंधित नहीं है, रेलवे लाइन संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन आपका डी कंप्यूटर पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है आपका इंटरनेट, ठीक है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा कौन सी है? सबसे धीमी, तो सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा जो है वो आपकी है dial up service. Option right आपका बी हो जाएगा, डायल अप सर्विस सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन है, सेवा है, और यह अधिकतम आपकी छप्पन के बी पी एस तक इंटरनेट गति प्रदान करता है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा जा रहा है, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपके हैं।
कह रहा आपसे यहाँ पर कि प्रथम पृष्ठ जो सामान्यतः आप वेबसाइट पर देखते हैं वह होता है इसका, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर जब देखते हैं वेबसाइट पर जाते हैं तो पहला जो होता है उसे हम लोग होम पेज या उसे हम लोग ग्राह पेज बोलते हैं, ठीक है, होम पेज बोलते हैं। आपको ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, ठीक है। और होम पेज से उस वेबसाइट के अन्य पेजों के बारे में जानकारी भी मिल जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करवाते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा जा रहा है यहाँ पर कि वेबसाइट को खोलने के बाद वेब ब्राउजर द्वारा प्रदर्शित पहले पृष्ठ को कहा जाता है। तो क्वेश्चन आपको घुमा के नहीं दिया, बल्कि डायरेक्ट दे दिया है, यहाँ पर होम पेज ही कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा जा रहा है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कि इंटरनेट सिस्टम निम्न से किस तकनीकी का प्रयोग करता है। इंटरनेट सिस्टम निम्न से किस तकनीकी का प्रयोग करता है। देखो ये लोअर पीसीएस सबॉर्डिनेट मेंस 2013 में पूछा गया था। तो यहाँ पर इंटरनेट सिस्टम निम्न से जो तकनीकी प्रयोग करते हैं, ये तकनीकी होती है आपकी टी। कौन सी? ये टी होती है, मतलब इंटरनेट सिस्टम में जो टी होता है टोपोलॉजी का प्रयोग होता है, टी टोपोलॉजी का प्रयोग होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया पर कह रहा है आपसे यहाँ पर कि इंटरनेट कार्य करता है, इंटरनेट कार्य करता है। देखिए लोअर पीसीएस में पूछा गया है, इंटरनेट कार्य करता है, ये किस पर कार्य करता है? तो ये करता है आपकी केवल पैकेट स्विच पर, ठीक है, किसमें? केवल पैकेट स्विच पर आपका करता है इंटरनेट कार्य, ठीक है। मतलब टेलीफोन प्रणाली ध्वनि संदेशों के प्रसारण हेतु सर्किट स्विच का प्रयोग करती है, जबकि यहाँ पर देखा जाए इंटरनेट तो इंटरनेट पैकेट इस स्विच पर आधारित होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है जो कि बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि कह रहा है M S DOS, M S DOS का सर्वप्रथम विमोचन जिस वर्ष हुआ था वो आपका वर्ष कौन सा है, ठीक है, एम एस डॉस। और एम एस डॉस जो कि एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, ये आपका क्या है, एम एस डॉस एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये सर्वप्रथम अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में जारी किया गया था। ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी में आपका जारी किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा जा रहा है यहाँ पर, कह रहे देखिए देखिए लोअर पीसीएस भी आ गया। कह रहा आपसे गूगल की मुफ्त पब्लिक वाईफाई सेवा प्रदान करने वाला देश का पहले रेलवे स्टेशन आपका कौन है? तो ये वाईफाई प्रदान किया था, वो भी आप कह सकते हैं मुफ्त प्रदान किया था। पहला रेलवे स्टेशन आपका जो था ये आपका कौन सा है? यहाँ पर आपके चार ऑप्शन है और राइट आंसर आपका यहाँ पर जो हो जाएगा वो आंसर आपका हो जाएगा बी, आपका मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन, ठीक है। कौन आपका? मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन जो कि फ्री आपकी गूगल आपकी वाईफाई सेवा प्रदान किया गया था, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं इस हेतु गूगल ने सरकारी कंपनी आपके रेलटेल फार्म से समझौता भी किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर ये क्वेश्चन काफ़ी घुमाव वाला है कह रहा आपसे कि लाईफाई के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? लाईफाई, देखो वाईफाई नहीं है, लाईफाई है, ठीक है। लाईफाई मतलब लाइट डिफिलिटी, ठीक है। यहाँ पर जो आपकी बात हो रही है इसमें, तो इसका विस्तृत रूप आपका लाईफाई ये दिया है, जो कि गलत है, ठीक है। दूसरा है, कह रहा है भारत में लाईफाई का सफल परीक्षण 29 जनवरी 2018 को सूचना प्रसारण मंत्रालय ने किया, बिल्कुल सही है, ठीक है। ये गलत है, ये सही है। बी नंबर, सी नंबर कह रहा है लाईफाई द्वारा 10 जीबी सेकेंड डाटा को एक किलोमीटर के परिधि में भेजा जा सकता है, ठीक है। क्या बात सही है? तो ये बात आपकी गलत है। थर्ड यहाँ पर देख लेते हैं, कह रहे हैं इसका क्रियान्वयन ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क द्वारा जारी किया जाता है, जो कि बी और डी यहाँ पर आपके सही हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं जो लाईफाई है इसको समझ लीजिए कि वर्ष 2011 में जर्मनी के भौतिक विज्ञानी हेराल्ड हॉस ने लाईफाई तकनीकी प्रस्तावित की थी, ठीक है। और ये एक वायरलेस ऑप्टिकल नेटवर्किंग तकनीकी है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया यहाँ पर कि कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है, कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है तथा विभिन्न देशों में देशों में से सूचना संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में पहुंचाती है, उसे क्या कहते हैं? तो ये कंप्यूटर व्यवस्था जो जोड़ती है और विभिन्न देशों में आपके पहुंचाती है, ये आपकी सिस्टम है। ऑप्शन राइट इकतीस का हो जाएगा डी, इन्हें बोलते हैं निक नेट, ठीक है। निक नेट अर्थात N I C N E T, ये विश्व का सबसे बड़ा उपग्रह आधारित कंप्यूटर संचार नेटवर्क है, याद रखिएगा निक नेट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया यहाँ पर, तलाश है, तलाश है तो भाई तलाश क्या है? तो यहाँ पर जो आपका तलाश है वो आपका जो है वो है आपका एक प्रकार का कह सकते हैं जो ऑप्शन आपका सी है कि इंटरनेट पर एक मल्टीमीडिया पोर्टल तथा एक ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन अर्थात ओसीआर देवनागरी में सॉफ्टवेयर सीडैक द्वारा संचालित किया गया है, ठीक है। देवनागरी में है जो कि एक सॉफ्टवेयर सीडैक द्वारा आपका तैयार किया गया है तलाश, ठीक है। तो आपका ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो किया है वो सीडैक द्वारा आपका किया है, देवनागरी में किया गया है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, ये एक इंटरनेट एक मल्टीमीडिया पोर्टल है, समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है, देखिए लोअर पीसीएस में, यूपी पीसीएस में पूछा गया है कि साइबर आक्रमण तथा आंकड़ों की चोरी के डर से बचने हेतु centre for development of advanced computing ने एक नए सॉफ्टवेयर का विकास किया जिसे कहते हैं, तो भाई इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं आपका नयन। क्या बोलते हैं, नयन, अर्थात N A Y A N, network आपकी एबीहैम नियात्रम, ठीक है, सी डैक द्वारा आपका ये भी विकसित सॉफ्टवेयर है और साइबर आक्रमण एवं डाटा चोरी जैसी घटनाओं से बचने के लिए इसका विकास किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर कि भारत ने सुपर कंप्यूटर परम का निर्माण किया था। तो भारत ने सुपर कंप्यूटर परम का जो निर्माण किया था, ये आपका जो किया था, ये कहाँ पर किया था? तो ये किए थे आपके ऑप्शन राइट आपके डी, आपके पुणे में। याद रखिएगा कि पुणे स्थित आपकी सी डैक, पुणे में स्थित आपका C DAC centre for development of advance computing, ठीक है, के द्वारा आपका परम नामक सुपर कंप्यूटर की एक श्रृंखला का विकास किया गया था सी डैक के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित कंप्यूटर का नाम क्या है? भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित कंप्यूटर का नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑप्शन रेट आपका डी हो जाएगा परम, ठीक है, वही आपका परम जो कि परम जो कि पुणे स्थित प्रगत संगणन विकास केंद्र सी डैक द्वारा डिजाइन एवं विकसित किए गए भारतीय कंप्यूटरों की एक श्रृंखला है। समझ में आ गया ना? और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम बताइए। भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम आपसे पूछा गया है यहाँ पर, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर परम, ठीक है, कौन है आपका? परम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? यहाँ पर आपकी चार ऑप्शन है। ऑप्शन राइट आपको हो जाएगा विजय भटनागर भाटकर, ठीक है, बी नंबर हो जाएगा विजय भाटकर आपके हैं भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक, ठीक है। और इन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में भारत के पहले सुपर कंप्यूटर जो कि परम 8000 के विकास में योगदान दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को और आते हैं। क्वेश्चन आपका अगला पूछा गया है, बयालीस नंबर आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? कहाँ के द्वारा? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है। तो ये है आपका अनुपम। कौन है भाई? तो ये आपका अनुपम है। आपके भारत परमाणु अनुसंधान, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ने वर्ष इक्यानवे ईस्वी में समांतर संसाधन अर्थात पैरेलल प्रोसेसिंग की तकनीकी द्वारा आधारित सुपर कंप्यूटर के क्षेत्र में आपका विकास प्रारंभ किया था, ठीक है, यहाँ पर अनुपम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास होती है। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास होती है तो ये होती चौंसठ बिट तक। कितनी? चौंसठ बिट तक आपकी होती है इसकी, आपकी कह सकते हैं लंबाई की परास, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। तो भारतीय संविधान सभा का जो गठन किया गया था वो आपका किस के तहत किया गया था? ये किया गया था आपके कैबिनेट मिशन योजना जो आपकी 1946 के अंतर्गत। तो ऑप्शन राइट आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत आपके संविधान सभा का गठन किया गया था। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पर आपके संविधान सभा की स्थापना पूछा है और स्थापना मतलब आपका हो जाएगा कि जो आपकी संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, ठीक है, दिल्ली के चैम्सफोर्ड आपके पुस्तकालय भवन में हुई थी। तो ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा। और इसके आपकी जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो आपके कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? तो अंतरिम सरकार के जो कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे वो आपके कौन थे भाई? तो इसका ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर ए हो जाएगा, आपके जवाहरलाल नेहरू थे, आपके उपसभापति की बात कह रहा है। नेक्स्ट कर आपसे संविधान सभा की प्रांतीय समिति, आ, कह सकते हैं कि प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? तो प्रांतीय के आपके कौन थे? ये थे आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। संविधान सभा के प्रांतीय समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपके सरदार पटेल। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे भारत की संविधान निर्माती सभा के अध्यक्ष कौन थे? काफ़ी कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, काफ़ी बच्चों के ये प्रश्न जरूर कंफ्यूज करेगा, लेकिन आपको बता दें ये आपको कंफ्यूज करने लायक नहीं है। अभी बात करते हैं कि भारत की संविधान निर्मात्री सभा की बात किया है तो सभा जब आपका दिया हो कभी भी तब आंसर आपके यहाँ पर कौन हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेकिन इसी प्रकार से ये प्रश्न बोल दिया जाए कि भारत की संविधान निर्मात्री समिति के अध्यक्ष, ठीक है, समिति के अध्यक्ष, तो समिति के अध्यक्ष आपके हो जाएंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर। दोनों में अंतर क्या मिला? निर्मात्री सभा की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और अगर कह सकते हैं कि निर्मात्री आपकी समिति की बात करें तो समिति में आपके कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। तो देखो कैबिनेट मिशन में आपके तीन लोग थे, जिनमें से आपके पैथिक लॉरेंस क्या थे? अध्यक्ष थे, आपके स्टेफर्ड किसर क्रिप्स भी थे और आपके ए वी अलेक्जेंडर, लेकिन आपके विलियम वुड नहीं थे। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। कैबिनेट मिशन में आपके विलियम वुड नहीं थे, पैथिक लॉरेंस, स्पेडर, स्टेफर्ड क्रिप्स और आपके ए वी अलेक्जेंडर, ये लोग तीन लोग थे। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे कि भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लेखित योजना पर आधारित है? तो केंद्र और राज्यों के बीच जो आपका शक्तियों का विभाजन हुआ था वो किसके तहत हुआ था? तो भाई ये हुआ था आपके किसके तहत? आपके चार ऑप्शन है। राइट आंसर आपका क्या होगा? तो बताइए यहाँ पर भाई क्या हो जाएगा?
ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका सी आपके यहाँ पर 1935। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत आपके राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन आपका किया गया था। समझ में आ गया ना? तो सात का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कि कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्माती परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी संख्या में अनुपात है, अर्थात कह सकते हैं कि एक प्रतिनिधि के लिए कितनी जनता चुनती है, अर्थात ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, दस लाख जनता में एक आपका प्रतिनिधि चुना गया, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया? तो आपकी कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का जो प्रावधान किया गया था वो किया गया था आपके ऑप्शन आपके ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। लेकिन स्थापित कब हुआ था? तो आपकी चौहत्तर में हुआ था। लेकिन कब हुआ था? तो स्थापित चौहत्तर में हुआ था, लेकिन जो कह सकते हैं प्रावधान किया गया था वो आपके सत्रह सौ तिहत्तर के तहत किया गया था। नेक्स्ट कर आपसे संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति का गठन जो किया गया था, तो आपको पता है कि प्रारूप समिति का गठन आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। तो ये आपकी कब की गई थी? तो गठन आपका किया गया था उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। ऑप्शन राइट आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया। तो भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप जो तैयार किया गया था किसके द्वारा? तो ये तैयार किया गया था आपके ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर आपके बी, आपके बी एन राव के द्वारा। ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? तो भाई आप सबको पता है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, दो वर्ष ग्यारह माह और आपका अठारह दिन का समय लगा था। नेक्स्ट कर आपसे कि एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया, अर्थात कह सकते हैं कि जो आपकी संघीय व्यवस्था जो कि केंद्र और द्वैध शासन व्यवस्था, अर्थात ये जो आपकी लागू की गई थी किस नियम के तहत, तो आपकी संघीय व्यवस्था और आपकी केंद्र में द्वैध शासन व्यवस्था जो लागू की गई थी ये भी आपकी 1935 अधिनियम के तहत की गई थी। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है यहाँ पर कि भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार कौन थे भाई? ये थे आपकी बी एन राव। ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे संविधान सभा द्वारा स्थापित मौलिक अधिकारों और आपके अल्पसंख्यकों के हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष की बात कह रहे हैं यहाँ पर। तो मौलिक अधिकारों और आपके अल्पसंख्यकों के सलाहकार समिति और कह सकते हैं ये जो आपके अध्यक्ष थे वो आपके कौन थे यहाँ पर? पंद्रह का ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर बी हो जाएगा सरदार पटेल। लेकिन अगर बात करें कि अल्पसंख्यक समिति के उपसभापति तो आपके वो थे एच सी मुखर्जी। ठीक है, एच सी मुखर्जी। काफ़ी बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आ गया होगा। नेक्स्ट कर आपसे निम्नलिखित अधिनियम में से किस अधिनियम के फलस्वरूप वर्मा भारत से अलग हुआ था?
तो वर्मा आपके जो भारत से अलग हुआ था वो आपके 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत ही अलग हुआ था 1935 के तहत। तो 16 का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे? तो भाई कितने अन्य सदस्य थे? सत्रह का ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, छः थे। कुल मिला के आपके कितने थे? सात थे। लेकिन यहाँ पर अन्य की बात किया है तो अन्य मतलब आपके छः प्लस वन अर्थात तो वन की जगह आपके खुद के अध्यक्ष थे doctor B R V doctor B R Ambedkar. ठीक है, तो अन्य की बात करें कभी तो आपको बी लगाना है छः नंबर। नेक्स्ट करें आपसे कि 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण था? तो भाई क्यों महत्वपूर्ण था ये रीजन आपका जो करता है वो आपका कह सकते हैं कि यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत था। आपका जो भारतीय संविधान है उसका दो बटे तीन हिस्सा आपके गवर्नमेंट इंडिया एक्ट आपके 1935 से ही लिया गया है। इस प्रकार से ये महत्वपूर्ण आपका था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो अभी हमने बताया था स्थायी अध्यक्ष आपके कौन थे, वो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेकिन अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ऑप्शन यहाँ पर जो हो जाएगा स्थायी अध्यक्ष आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी आपके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे भारतीय संविधान को अपनाया गया था। तो भारतीय संविधान को जो अपनाया था किसने अपनाया था? तो आपकी संवैधानिक सभा द्वारा। ठीक है, संवैधानिक सभा द्वारा संविधान सभा को अपनाया गया था। नेक्स्ट कर आपसे भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। तो भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा जो अंगीकृत किया गया था, तो कह सकते हैं कि जो आपका भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ था वो आपका कब तैयार हुआ था? तो आपके 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार किया था, या कह सकते हैं अंगीकृत किया गया था, या कह सकते हैं अपनाया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि राजनीतिक शास्त्र के जनक अरस्तु की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम राजनीति है, इसके गुरु का नाम क्या है? तो यहाँ पर अरस्तु के गुरु का नाम पूछा है और अरस्तु के गुरु थे आपके प्लेटो। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, प्लेटो हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि भारत की प्रथम कानून की पुस्तक मन स्मृति, कौन सी? मन स्मृति, जो कि प्रथम राजनीतिक है, प्रशासनिक पुस्तक का नाम है। तो ये आपकी है क्या? तो आपकी एक कह सकते हैं एक अर्थशास्त्री पुस्तक है। ठीक है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। काफ़ी अपवादित क्वेश्चन, काफ़ी बच्चे हमेशा इस प्रश्न पर कमेंट करते हैं लेकिन वो नेट में सर्च नहीं करते हैं। ठीक है, तो देखो बी आर अंबेडकर का जो संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था वो आपका हुआ था पूर्वी बंगाल से। कहाँ हुआ था भाई? पूर्वी बंगाल से हुआ था। ठीक है, पूर्वी बंगाल से। लेकिन जब पूर्वी बंगाल आपका चला गया पाकिस्तान के अंडर में, जब पाकिस्तान के अंडर में चला गया तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ कि आपकी ये जो कह सकते हैं भीमराव अंबेडकर थे, ये आपकी बंगाल से ना होकर बम्बई प्रेसिडेंसी से हो गए।
अब ऑप्शन में आपका दिया है पश्चिम बंगाल, तो भाई पश्चिमी बंगाल तो नहीं लगा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कहाँ से हुए थे, आपके पूर्वी बंगाल से। हाँ, यदि ऑप्शन में अगर बंगाल होता तो आंसर सही कर सकते थे, लेकिन शुद्धता आपका पूर्वी बंगाल होना चाहिए, जो कि वहाँ से कह सकते हैं हट चुके तो फिर कहाँ गए थे, तो बम्बई प्रेसिडेंसी थे। तो इसका जवाब आपका जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, बम्बई प्रेसिडेंसी। हाँ, अगर यहाँ पर आपका पूर्वी बंगाल होता तो हम सही कर सकते थे, यदि अगर बंगाल भी सही होता तो भी सही कर सकते थे। यह आपका क्वेश्चन इसी रूप में, इसी फॉर्मेट में पूछा गया है और इसी फॉर्मेट में आपका सही किया गया बम्बई प्रेसिडेंसी, और इसी प्रकार से डिस्क्राइब भी किया गया है जिस प्रकार से हमने आपको समझाने का प्रयास किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि भारतीय संविधान, जो भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो भाई बताइए भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो आपकी 26 जनवरी 1950 को संविधान सभा आपका कह कह सकते हैं संविधान आपका पूर्णतः लागू हो चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष आपसे पूछा है, तो यहाँ पर आपका दिया है C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad, J B Kripalani और आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो आपको पता है कि यूपीपीसीएस 2000 आपके 12 में और आपके 2004 में क्वेश्चन आया था, जिसमें से जवाब आपका सही दिया गया है जे बी कृपलानी, और ऑप्शन में आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे, लेकिन जब दोनों ही होते हैं ऐसी स्थिति में जे बी कृपलानी सही किया जाता है। जब डॉक्टर रजन जब जे बी कृपलानी नहीं होते तो आपके बी सही किया जाता है। इस प्रकार से आंसर आपका जो मान्य होगा वो आपका जे बी कृपलानी होगा। हमने दोनों ही कह सकते हैं जो नियम बन सकते हैं, दोनों को ही हमने आपको बता दिया है। नेक्स्ट कर आपसे संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्यों? तो भाई इसलिए किया गया था क्योंकि कांग्रेस ने इस स्थिति को 1930 में ही स्वतंत्रता दिवस आपका मनाया था, तब कह सकते हैं स्वाधीनता दिवस आपका मनाया था। कब? 1930 में। इसीलिए 26 जनवरी 1930 को इन्होंने स्वाधीनता दिवस मनाया। इसी कारण कह सकते हैं कि 26 जनवरी के दिन उन्होंने एक अच्छा दिन समझने के कारण इन्होंने 1930 के अनुसार ही 26 जनवरी के दिन लागू किया था। नेक्स्ट कर आपसे किस वर्ष में जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया? तो आपके जनगण मन को जो अपनाया गया था वो आपके 24 जनवरी 1950 को, जो कि संविधान सभा की अंतिम बैठक आपकी हुई थी, इसी दिन आपकी हुई थी 1950 में। ठीक है, तो 24 जनवरी 1950 को जनगण मन और आपके कह सकते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, इन लोगों को निर्वाचित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अलग किया गया है कि उसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था। ये जो वर्ड कहा है किसने कहा है? ये वर्ड आपके ऑस्टिन ने कहा। किसने कहा भाई? ऑस्टिन ने क्या है? तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा ऑस्टिन। नेक्स्ट कर आपसे कि भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं थीं? कुल कितनी महिलाएं थीं? तो ये आपकी महिलाएं कितनी थी? तो ऑप्शन इसका क्या होगा आपको जवाब देना है। आज की वीडियो इतना ही, पसंद आया तो वीडियो लाइक भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।